नमस्कार दोस्तों, मैं हूं डॉक्टर चक्षु और आज हम बात करेंगे IBS यानी Irritable Bowel Syndrome से जुड़े 10 फैक्टर्स के बारे में जो कि या तो आपको IBS का पेशेंट बना सकते हैं और या फिर ऑलरेडी डायग्नोज्ड IBS पेशेंट की तकलीफ़ों को बढ़ा सकते हैं। इसलिए इन 10 फैक्टर्स को जानना बहुत ज़रूरी है और इनसे दूर रहना भी ज़रूरी है, इनको ठीक रखना भी ज़रूरी है ताकि आप खुद को IBS का पेशेंट बनने से बचा सकें। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं और आपसे रिक्वेस्ट करेंगे हमेशा की तरह की बात समझ में आए तो थम्स अप दीजिएगा। अगर आप चैनल पर पहली बार आए हैं तो सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा ताकि हम लोग जुड़ें और इसी तरह आपको नई चीज़ें बता पाएँ, कुछ नया रिसर्च आपके साथ शेयर कर पाएँ। तो इससे पहले कि मैं इस वीडियो में फैक्टर्स के ऊपर बात करूं, कॉजेशंस के ऊपर बात करूं, आपको बता देना चाहता हूं कि जितना भी लिटरेचर मैं आपके साथ शेयर कर रहा हूं ये ऑलरेडी रिसर्च बेस्ड लिटरेचर है और ये मल्टीपल रिसर्च आर्टिकल्स के साथ में आपको पबमेड नाम के रिसर्च पोर्टल पर मिल जाएगा। ये रिसर्च पोर्टल डॉक्टर्स के लिए, मेडिकल स्टूडेंट्स के लिए ज़्यादा फायदेमंद है रैदर देन कॉमन मैन। तो अगर ज़रूरी है कि हम आपके साथ कोई बातें शेयर करें तो वो ऑथेंटिक होनी चाहिए और इंडियन ओरिजिन के पेशेंट्स को टारगेट करते हुए होनी चाहिए ताकि आपको ज़्यादा बेहतर सवालों के जवाब मिल पाएँ और आप खुद की सेहत को बेहतर कर सकें। तो चलिए बात करते हैं फैक्टर्स के बारे में। अगर आपको एक इन्फेक्शन हुआ तो वायरल इन्फेक्शन होगा, जल्दी खत्म हो जाएगा। बैक्टीरियल होगा तो कई दिनों तक बना रहेगा। अब आपको अगर बैक्टीरियल एंट्रोकोलाइटिस हुआ, एक बार हुआ ठीक हुआ, फिर दोबारा हुआ, फिर ठीक हुआ, फिर दोबारा हुआ, फिर ठीक हुआ, बार बार हो रहा है, तो ऐसे में आपको IBS धीरे धीरे करके डेवलप हो सकता है। सिमिलरली टाइफॉइड फीवर, अगर किसी पेशेंट को बार बार इन्फेक्टेड पानी पीने या इन्फेक्टेड फ्लूइड्स पीने की वजह से टाइफॉइड फीवर हो जा रहा है और ये रिकरेंट है, कई सालों से हो रहा है, तो उसे IBS हो सकता है। अगर आपको पेट के कीड़ों की परेशानी है तो आपको IBS हो सकता है। अगर आपने अपने पेट के इन्फेक्शन को ठीक करने के लिए बहुत ज़्यादा एंटीबायोटिक्स खाई हैं और बहुत दिनों तक खाई हैं तब भी आपको Irritable Bowel Syndrome हो सकता है। तो बेसिकली ये जो चीज़ें हैं ये आपके पेट को परेशान करती हैं, इसकी वजह से Irritable Bowel Syndrome हो जाता है। तो ये क्या है, धीरे धीरे करके डेवलप करेगा। उसके बाद सेकंड पॉइंट हो गया हमारा Dehydration. अब पेशेंट क्या है, पेशेंट कहता है साहब पानी पीते हो? हाँ जी पानी पीते हैं। कब पीते हो? खाना खाने के बाद। उसके अलावा प्यास लग जाती है तो पी लेते हैं। तो बेसिकली क्या होता है, पेशेंट अपनी जो थर्स्ट है उसे एक्सप्रेस नहीं कर पाता, उसे समझ में ही नहीं आता, वो भूल जाता है पानी पीना। तो ऐसे में क्या है, Dehydration, आपके इंटेस्टाइन्स में Dehydration रहता है, ऑन अ रेगुलर बेसिस रहता है। आपने फ्रूट्स नहीं खाए, आपने सैलेड नहीं खाई, आपने अपने पानी का टीडीएस जो है वो कम रखा, 50 के आसपास रखा, आरओ पे होना चाहिए था 150 टू 200, उससे क्या हुआ, Dehydration.
तीसरी बात क्या हुई यहाँ पे, लैक ऑफ फाइबर इंटेक। अब होता क्या है, हमें क्या खाना है, आलू खाने हैं, हमें क्या खाना है, पनीर खा लेते हैं, पनीर टिक्का खा लेते हैं, हमें रोटी नहीं खानी, नान मंगा लो यार, नान खा लेते हैं, छोले भटूरे खाने हैं। ऐसे में क्या हुआ, जो हमारी ये फॉल्टी डाइटरी हैबिट्स हैं वो उसकी वजह से हमारी आंतों में प्रॉपर फाइबर नहीं पहुंच पाता। जब तक प्रॉपर फाइबर नहीं पहुंचेगा, dietary fibre नहीं पहुंचेगा, तब तक आपकी पेट का पेरिस्टाल्टिक मूवमेंट अच्छे से नहीं हो पाएगा, जिसकी वजह से क्या होगा, पेशेंट के जो बावल हैबिट्स होंगे वो ऑल्टर्ड बावल हैबिट्स हो जाएंगे और ये धीरे धीरे करके पेशेंट को परेशान करेंगे। अब इसके बाद जो अगला इंपॉर्टेंट फैक्टर है वो हो गया सेरोटोनिन। अब अगर सेरोटोनिन क्या होता है, हैप्पी हार्मोन। अब अगर आपका सेरोटोनिन गड़बड़ कर गया, आपके बॉडी में फॉल कर गया, आप टेंशन में हैं, आप बहुत समय से स्ट्रेस में चल रहे हैं, कोई कोई चीज़ आपके दिमाग में चलती रह रही है, जैसे फीमेल्स, फीमेल्स में मेंटल रेस्टलेसनेस बहुत होती है, कोई बात को पकड़ के बैठ जाएंगी, उसके लिए परेशान होती रहेंगी। मेल्स अपने बिजनेस को लेके, अपने अपने काम को लेके, अपने ऑफिस को लेके परेशान रहते हैं, ज़बरदस्ती कुड़ते रहते हैं, इमोशनल सप्रेशन करते हैं, तो उसमें क्या होता है, सेरोटोनिन हमारा फॉल कर जाता है। तो जब सेरोटोनिन फॉल करेगा तो क्या है, H L three and H L four receptors जो होते हैं, जो हमारे बॉडी के अंदर जो जी आई डिस्टर्बेंसेज हैं उन्हें कंट्रोल करते हैं, वो हमारे फॉल कर जाते हैं, जिसकी वजह से IBS धीरे धीरे करके बनता चला जाता है। नेक्स्ट इंपॉर्टेंट फैक्टर क्या है कि जो हमारा एंग्जाइटी है, जो हमारा स्ट्रेस है, वो हमें परेशान करता है। IBS के पेशेंट के अंदर सबसे ज़्यादा देखा गया है और इसीलिए कई बार डॉक्टर्स इसे कैटेगराइज करते हैं एज साइकोसोमैटिक डिसऑर्डर। अगर आप मन से खुश नहीं हैं तो आपको Irritable Bowel Syndrome धीरे धीरे करके होता चला जाएगा, बढ़ता चला जाएगा। IBS का पेशेंट खुश रहने लग जाए, अपना मन शांत रखने लग जाए तो IBS जल्दी ठीक होता है। लेकिन अगर IBS का पेशेंट तनाव में रहेगा, परेशान रहेगा और बार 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 अपना treatment सोचता रहेगा, अरे भाई आज ये दवा खा ले रहा हूँ, कल ये दवा खा ले रहा हूँ, आज इस डॉक्टर को दिखा लेता हूँ, परसों उसे दिखा देता हूँ, इस डॉक्टर से इतना सा फ़ायदा हुआ, इसके बाद नहीं हुआ, उस डॉक्टर से उतना हो जाएगा, उस मैंने सुना है वो वाला डॉक्टर बहुत बढ़िया है। तो जब आप कूद कूद के कूद कूद के treatment कराते हो तो आप सेटिस्फाइड नहीं होते हो। ऐसे में क्या होता है, दवाइयाँ भी ज़्यादा जाती हैं, ओवर मेडिकेशन जाता है, वो भी आपके बॉडी के अंदर IBS क्रिएट करता है और साथ में जो आपकी अनसेटिस्फैक्शन है ना बॉडी के अंदर, वो सेरोटोनिन को कम कर देती है। फिर क्या होगा, स्ट्रेस। स्ट्रेस कौन सा, हम ऑब्सेसिव हो गए, OCD डेवलप कर गई, किसके बारे में, बीमारी के बारे में। फिर हमें क्या हुआ, ऑब्सेशन, ऑब्सेसिव कंपल्सिव डिसऑर्डर हो गया। हर समय नेट पे सर्च कर रहे हैं IBS, IBS treatment, IBS treatment, IBS treatment, ठीक, होम रेमेडीज फॉर IBS ढूंढते चले जा रहे हैं। इसकी वजह से क्या होगा, धीरे धीरे करके एंग्जाइटी, एंग्जाइटी के साथ में फिर क्या होगा, पैनिक अटैक्स, फिर धीरे धीरे करके आप पहुंचते चले जाएंगे डिप्रेशन में और ये आपकी प्रॉब्लम बढ़ती चली जाएगी, कम नहीं होगी। जितनी बार आप डॉक्टर से मिलेंगे, जिस भी डॉक्टर से मिलेंगे, उससे कहेंगे आप सही कर सकते हो क्या, अगर आप सही कर सकते हो तो हमें बता दो, हम बहुत दुखी हो चुके हैं, हमारा सही नहीं होकर दे रहा है। जब भी ये पेशेंट आए ऐसा प्रेजेंटेशन दे तो आप ये मान के चलिए कि पेशेंट बहुत पुराना क्रॉनिक केस है IBS का, और जब तक उसकी ये वाली फीलिंग कंट्रोल में नहीं आएगी उसका IBS कंट्रोल में नहीं आएगा।
इसके बाद जो नेक्स्ट इंपॉर्टेंट फैक्टर है वो हो गया Genetic predisposition. अब अगर आपके घर में IBS का पेशेंट है तो ये मान के चलिए ये आपके जीन्स में है। आप सपोज अब आपके फादर को है तो आपको भी हो सकता है, मदर को है तो भी आपको हो सकता है। यानी मैटरनल या पैटर्नल फैमिली में जिनके साथ में आपके ब्लड रिलेशंस हैं, अगर उनको IBS है और सीवियर IBS है तो आपको भी IBS परेशान कर सकता है। उसके बाद हो गए हमारे फूड टाइमिंग्स। फूड टाइमिंग्स क्या है? अगर हम अर्ली लंच, अर्ली ब्रेकफास्ट और अर्ली डिनर नहीं करते हैं और लेट ब्रेकफास्ट और लेट डिनर करते हैं तो आपको 100% IBS हो जाएगा। फूड टाइमिंग्स की बहुत बड़ी वैल्यू है। अगर हम अपना समय से भोजन नहीं करेंगे और प्रॉपरली च्यू करके नहीं करेंगे, प्रॉपर टाइम अपने फूडिंग को नहीं देंगे, जल्दी जल्दी खा लेंगे तो आपको IBS हो सकता है। इसके अलावा नेक्स्ट इंपॉर्टेंट फैक्टर हो गया फूड क्वालिटी। फूड क्वालिटी कैसी है? सबसे पहले हम इसमें बात करेंगे एलर्जेंस के बारे में। देखिए, बहुत सारे ऐसे पेशेंट्स होते हैं जिन्हें पता ही नहीं होता उन्हें एलर्जी है, इसी वजह से IBS मिसडायग्नोज हो जाता है। किस वजह से हो सकती है? एलर्जी भी हो सकती है और इंटॉलरेंस भी हो सकती है। जैसे वीट को लेके इंटॉलरेंस, मिल्क को लेके इंटॉलरेंस, कुकुरबिटेसी फैमिली यानी खीरा, लौकी, कद्दू, इन सब चीज़ों को लेके भी इंटॉलरेंस होती है। कुछ पल्सेस को लेके जैसे अरहर की दाल को लेके इंटॉलरेंस हो सकती है। तो इस तरह से कई चीज़ों को लेके इंटॉलरेंस होती है। एलर्जी भी हो सकती है आपको किसी ना किसी चीज़ को लेके। For example specially milk products के लिए तो एलर्जी बहुत जल्दी निकल आती है पेशेंट के अंदर। तो ये जो हमारी फूड क्वालिटी है ये भी हमारे लिए कहीं ना कहीं परेशानी कॉज करती है। तो हमें IBS के पेशेंट में कई बार धीरे धीरे फॉलोअप्स में देखना पड़ जाता है कि कहीं पेशेंट को किसी तरह की एलर्जी तो नहीं है। इसके अलावा फूड क्वालिटी में नेक्स्ट पॉइंट क्या है कि अगर हम मैदा ज़्यादा खाएंगे, अगर हम कोशिश कर रहे हैं कि हम बहुत ज़्यादा कुक्ड फूड खाएं, जैसे रोटी बहुत ज़्यादा खा रहे हैं, मैदा बहुत ज़्यादा खा रहे हैं, बिस्किट बहुत ज़्यादा खा रहे हैं, समोसे, छोले भटूरे, आप प्रिजर्व प्रिजर्वेटिव्स वाला फूड खा रहे हैं, पैकेज्ड फूड खा रहे हैं, बेकरी फूड खा रहे हैं, हमें IBS होने के चांसेस ज़्यादा रहेंगे। हमारा पेट सही होके ही नहीं देगा, वो कहीं ना कहीं परेशान होता चला जाएगा। ऐसे में हमें क्या चाहिए? फूड क्वालिटी, हमें फ्रूट्स प्रॉपरली चाहिए, हमें सैलेड प्रॉपरली चाहिए, जो हमारा dietary fibre है हमें प्रॉपर क्वांटिटी में लगभग ऑलमोस्ट IBS के पेशेंट को 500 ग्राम्स, 400 टू 500 ग्राम्स के आसपास छोटे छोटे मील्स में फ्रूट्स और आपका सैलेड dietary fibre का इंटेक लेना चाहिए, जो हम नहीं करते हैं। मैदा से बिल्कुल दूर रहना चाहिए। ये चीज़ें इंडियन IBS पेशेंट्स को बहुत ज़्यादा परेशान करती हैं। जूसेस का इंटेक लेना भूल चुके हैं। जूसेस क्या होते हैं, उसकी वजह से क्या होता है, हमारी बॉडी में प्रॉपर मल्टीविटामिन्स नहीं पहुँच पाते हैं। अगर मैं आपको 100 बातों की एक बात बताऊं इन शॉर्ट, तो आप समझ लीजिए, अगर आप एक IBS के पेशेंट हैं तो आपको समझना पड़ेगा IBS एंग्जाइटी कर सकता है और एंग्जाइटी की वजह से IBS बढ़ भी सकता है। दोनों चीज़ें पैरेलल चलती हैं। अगर आप अपने एंग्जाइटी को कंट्रोल रखेंगे, अपने ऑब्सेसिव कंपल्सिव डिसऑर्डर यानी अपनी बीमारी को लेकर अपने ऑब्सेशन को कंट्रोल रखेंगे, आपका IBS कंट्रोल रहेगा। लेकिन अगर आप सोचेंगे भैया मैं बहुत कुछ कर लूँ, IBS बढ़ता चला जाएगा, कम नहीं होगा। इसी वजह से पेशेंट्स को प्रॉपर treatment लेने के बाद भी आराम नहीं आता है।
तो आई होप कि इस वीडियो में मैंने आपको जो भी जानकारी दी होगी, जो 10 इंपॉर्टेंट फैक्टर्स के बारे में जानकारी दी होगी, आप उससे संतुष्ट होंगे और आपको भी कुछ नया सीखने को मिला होगा कि अगर हम इन 10 फैक्टर्स का ध्यान रखेंगे, वो हेल्दी लाइफस्टाइल मेंटेन करेंगे, तो या तो हम IBS के पेशेंट बनने से बच सकते हैं और या फिर अगर हम ऑलरेडी IBS के पेशेंट हैं तो हम खुद को और भी बेहतर कर सकते हैं और इस बीमारी को खुद से दूर कर सकते हैं। तो अगर आप मेरी बातों से संतुष्ट हैं तो प्लीज़ थम्स अप ज़रूर दीजिए, इससे मेरे को मोटिवेशन मिलता है ताकि मैं इसी तरह आपके साथ कुछ इन्फॉर्मेशन, अच्छी इन्फॉर्मेशन शेयर कर पाऊँ। और अगर आप चैनल पर पहली बार आए थे तो सब्सक्राइब करना बिल्कुल मत भूलिएगा, ये बिल्कुल फ्री है। और जब हम लोग जुड़ते हैं ना, तभी तो हम आपके संग वो बातें शेयर कर पाएंगे, आपको वो बातें बता पाएंगे जो अभी तक आपने यूट्यूब पर ना तो सुनी है और ना कोई बताना चाहता है। मेरी तरफ से इस वीडियो में सिर्फ इतना ही। नमस्कार, थैंक यू.